सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने इस यूट्यूब चैनल को और दबा दीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस के लिए। साथियों, आज हम sanskrit vyakaran से संबंधित कुछ प्रश्न हल करेंगे, अष्टाध्यायी से संबंधित कुछ प्रश्न हल करेंगे जो कि प्रत्येक प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं। कोई भी परीक्षा हो, चाहे टीईटी हो, चाहे किसी भी प्रकार की Sanskrit की परीक्षा हो, उसमें यह प्रश्न हमेशा एक दो देखने को मिलते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है, लगभग इसमें 300 प्रश्न रहेंगे और आप लोग एक एक वीडियो को ध्यान से देखें। आप Sanskrit से तैयारी कर रहे हैं किसी भी परीक्षा की तो आपके लिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। और आप लोग इन वीडियोस को अपने मित्रों को भी शेयर करें और यदि आप पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे अगले आने वाले वीडियोस आपके पास पहुंच जाएं। चलिए चलते हैं पहले ही प्रश्न से। sanskrit vyakaran के आदि वक्ता हैं। sanskrit vyakaran के आदि वक्ता किसे कहा जाता है? ऑप्शन में ब्रह्मा दिया हुआ है, विष्णु जी दिया हुआ है, महेश दिया हुआ है, पाणिनि दिया हुआ है। तो sanskrit vyakaran के जो आदि वक्ता हैं वो ब्रह्मा जी कहे जाते हैं। तो जो पहला नंबर वाला ऑप्शन दिया हुआ है ये रहेगा सही उत्तर। दूसरे नंबर प्रश्न पर चलते हैं। अष्टाध्यायी के किस अध्याय में सर्वाधिक सूत्र हैं? वह कौन सा अध्याय है जिसमें सर्वाधिक सूत्र हैं? पांचवें में, छठवें में, सातवें में या आठवें में? तो छठवां अध्याय एक ऐसा अध्याय है जहां पर सर्वाधिक सूत्र हैं। आगे, ब्रह्मा से व्याकरण शास्त्र की शिक्षा ग्रहण करने वाले हैं। तो ब्रह्मा जी से फिर किन्होंने व्याकरण शास्त्र की शिक्षा को ग्रहण किया था, ये आपको बताना है। तो ब्रह्मा जी से बृहस्पति जी ने ग्रहण किया था ये। और आप लोगों को एक चीज और बता दूं कि जो हमेशा सूत्रों की संख्या पूछी जाती है कि व्याकरण के सूत्रों की संख्या कितनी है अष्टाध्यायी के, अलग अलग ग्रंथों के अनुसार अलग अलग है। स्वर सिद्धांत चंद्रिका के अनुसार पाणिनि जी ने उनतालीस सौ पंचानवे माने हैं। कितने माने हैं? उनतालीस सौ पंचानवे। इसके अलावा निर्णय सागर संस्करण के अनुसार उनतालीस सौ पचासी माने हैं, अलग अलग हैं ये, उनतालीस सौ पचासी माने गए हैं। इसके अलावा जो तारानाथ वाचस्पति जी हैं उनके अनुसार उनतालीस सौ पैंसठ हैं ऐसे। और लगभग जो संख्या कही जाती है, लगभग चार हजार संख्या जो है अष्टाध्यायी में कही जाती है सूत्रों की। और पाणिनीय धातु पाठ में लगभग दो हजार धातुएं हैं। कितनी धातुएं हैं? लगभग दो हजार धातुओं की चर्चा की गई है। तो इस प्रकार से आगे चलते हैं। क्या कहा? अष्टाध्यायी के किस अध्याय में सबसे कम सूत्र हैं? तो अष्टाध्यायी के किस अध्याय में सबसे कम सूत्र? तो सी रहेगा सही उत्तर, दूसरे अध्याय में। आगे, बृहस्पति से व्याकरण की शिक्षा ग्रहण करने वाले हैं।
तो बृहस्पति से व्याकरण की शिक्षा ग्रहण करने वाले कौन थे? खेमकरण, दरगढ़, इंद्र या रतन? तो इंद्र ने ग्रहण की थी, जो सी दिया हुआ है ये भी यहां पर सही रहेगा। आगे अष्टाध्यायी के प्रथम अष्टक अध्याय की सूत्र संख्या है कितनी है ये बताना है। तो जो यहाँ डी नंबर वाला ऑप्शन दिया हुआ है ये होगा सही, तीन सौ इक्यावन, तीन सौ उनहत्तर। व्याकरण संप्रदायों की संख्या कितनी है? दो, चार, छह या आठ? तो व्याकरण के जो संप्रदायों की संख्या कही गई है वो आठ कही गई है। जो आठ नंबर वाला दिया हुआ है ये होगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं, अष्टाध्यायी के प्रथम अध्याय के प्रथम पाद का पहला सूत्र कौन सा है? अष्टाध्यायी के प्रथम पाद के या फिर ये कहें कि प्रथम अध्याय के प्रथम पाद का पहला सूत्र कौन सा है? तो वृद्धिरादैच, जो पहले नंबर पर दिया हुआ है ये वृद्धिरादैच है। आगे, वर्तमान समय में संस्कृत व्याकरण का प्रतिनिधि ग्रंथ है। संस्कृत व्याकरण का प्रतिनिधि ग्रंथ यदि आपसे कभी पूछा जाए तो आपको क्या बताना है? ऑप्शन में अष्टाध्यायी है, लघु सिद्धांत कौमुदी है, सिद्धांत कौमुदी है और चांद्र व्याकरण है। तो जो अष्टाध्यायी दिया हुआ है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे, अष्टाध्यायी का अंतिम सूत्र क्या है? अष्टाध्यायी का अंतिम सूत्र आपको यहां पर बताना है। अष्टाध्यायी का अंतिम सूत्र कौन सा है? आ ई उ ण दिया हुआ है, आ आ दिया है, अकह सवर्णे दीर्घ दिया है और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अंतिम सूत्र जो है ये आ आ जो बी नंबर वाला है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे, अष्टाध्यायी की पर्याय है। अष्टाध्यायी की पर्याय है क्या है? मतलब इसका पर्यायवाची क्या है अष्टाध्यायी का? व्याकरण है, शब्दानुशासन है, शब्द विद्या है, या फिर ये कहें शब्द विधा है, या इनमें से कोई नहीं है, बताना है। तो अष्टाध्यायी का जो पर्याय कहा जाता है, अष्टाध्यायी का पर्याय शब्दानुशासन को कहा जाता है, मतलब कि इसे शब्दानुशासन कहा जाता है अष्टाध्यायी के लिए, ये होगा सही। आगे, अष्टाध्यायी के आधार पर भट्टोजी दीक्षित ने किस व्याकरण ग्रंथ की रचना की? किस व्याकरण ग्रंथ की रचना की, ये आपको बताना है। तो भट्टोजी दीक्षित के ग्रंथ का आपको पता ही है, ऑप्शन दिया हुआ है लघु सिद्धांत कौमुदी, शब्दानुशासन, सिद्धांत कौमुदी, मनोरमा कुचमर्दनम। तो अष्टाध्यायी के आधार पर भट्टोजी दीक्षित के व्याकरण ग्रंथ की रचना का नाम आपको यहाँ पर बताना है, सही क्या रहेगा। तो जो सिद्धांत कौमुदी है ये भट्टोजी दीक्षित की कही जाती है, सिद्धांत कौमुदी। और लघु सिद्धांत कौमुदी के बारे में प्रश्न अभी आ ही चुका था, जो कि वरदराज जी की है, ये पहले ही आ चुका है। और शब्दानुशासन का तो आपको पता ही है कि ये दूसरा नाम है। तो इस प्रकार से आगे चलते हैं। अष्टाध्यायी के रचनाकार हैं। सामान्य से प्रश्न यही पूछ लिया जाता है कि अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन हैं, तो अष्टाध्यायी के रचनाकार महर्षि पाणिनि महोदय हैं, जो सी नंबर वाला दिया है ये होगा सही उत्तर। आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। लघु सिद्धांत कौमुदी किसकी रचना है? लघु सिद्धांत कौमुदी किसकी रचना है बताना है। पाणिनि महोदय का ऑप्शन दिया है, भट्टोजी दीक्षित दिए हुए हैं, पतंजलि महोदय दिए हैं और वरदराज दिए हुए हैं। सही क्या रहेगा? जो लघु सिद्धांत कौमुदी के रचनाकार हैं वो वरदराज जी हैं, जो डी नंबर वाला दिया है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आगे चलते हैं। पाणिनि को व्याकरण की शिक्षा देने वाले हैं। पाणिनि को व्याकरण की शिक्षा देने वाले कौन हैं बताना है आपको। ब्रह्मा जी हैं, बृहस्पति जी हैं, विष्णु जी हैं या फिर शिव जी हैं। तो पाणिनि महोदय को व्याकरण की शिक्षा देने वाले शिव जी हैं, जो डी नंबर पर दिया हुआ है ये ऑप्शन, ये डी नंबर वाला ऑप्शन रहेगा सही। अष्टाध्यायी पर वार्तिक लिखने वाले हैं। अष्टाध्यायी पर वार्तिक किन्होंने किन्होंने लिखे थे ये आपको बताना है। अष्टाध्यायी पर वार्तिक किन्होंने लिखे थे? कात्यायन महोदय ने, वरदराज महोदय ने, पतंजलि महोदय ने या फिर पाणिनि महोदय ने। तो कात्यायन महोदय जो हैं इन्होंने वार्तिकों की रचना की थी और पाणिनि के सूत्रों में जो न्यूनताएं दृष्टिगोचर हुई, जो कमियां दृष्टिगोचर हुई, उनकी पूर्ति के लिए जो कात्यायन महोदय हैं, जिन्हें वररुचि के नाम से भी जाना जाता है, इन्होंने लगभग पाँच हजार वार्तिकों की रचना की। कितने? लगभग पाँच हजार वार्तिकों की रचना की थी। तो ये रहेगा सही उत्तर। आगे दिया है व्याकरण सम्मत शिव प्रदत्त मूल सूत्रों की संख्या है। क्या कह रहे हैं? व्याकरण सम्मत शिव प्रदत्त मूल सूत्रों की संख्या कितनी है? चौदह है, दस है, सात है या पांच है? तो जो मूल सूत्रों की संख्या है चौदह माहेश्वर सूत्र कहलाते हैं। तो जो चौदह नंबर वाला दिया हुआ है, ये चौदह दिया है पहले नंबर पर, ये रहेगा सही उत्तर। आगे व्याकरण भाष्य के प्रणेता हैं। देखिए व्याकरण भाष्य कह दिया यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है, तो या फिर सामान्य से भाष्य ही कह दें तो भी अपन समझ जाते हैं, लेकिन व्याकरण भाष्य कहा है, ऑप्शन में क्षेमेंद्र दिया है, पतंजलि महोदय का नाम है, कात्यायन जी हैं और भर्तृहरि जी हैं। तो सही क्या रहेगा? भाष्य किन्होंने लिखा? तो पतंजलि जी ने महाभाष्य लिखा था, जो बी नंबर वाला दिया है, ये होगा सही उत्तर। आगे माहेश्वर सूत्रों से बनने वाले मुख्य प्रत्याहार हैं। माहेश्वर सूत्रों से बनने वाले मुख्य प्रत्याहार कौन से हैं?
इक्कीस हैं, बयालीस हैं, चौबीस हैं या बाईस हैं। तो माहेश्वर सूत्रों से जो मुख्य प्रत्याहार बने थे वो बयालीस थे, कुल संख्या बयालीस थी। आगे, अष्टाध्यायी के अध्यायों या पादों की संख्या है। अष्टाध्यायी के अध्यायों या फिर पादों की संख्या कितनी है ये आपको बताना था। तो आठ तो अध्याय थे और बत्तीस पाद थे उसमें, तो आठ और बत्तीस जहां पर दिया हुआ है ये है इसका सही उत्तर, ये वाला। आगे, अष्टाध्यायी के प्रत्येक अध्याय में पादों की संख्या कितनी थी? तो आठ अध्याय थे, चार पाद थे, ये वाला। पादों की कुल संख्या पूछी है, पादों की कुल संख्या कितनी थी? तो चार पाद थे। तो जो डी नंबर वाला दिया हुआ है यही होगा सही उत्तर, चार पाद थे। आगे, धातुओं से संबद्ध लकारों की संख्या कितनी है? धातुओं से संबद्ध लकारों की संख्या कितनी है? आप लोगों ने लकार सुने होंगे, तो लकार कितने होते हैं टोटल, ये आपको बताना है। ऑप्शन में पाँच दिया है, दस दिया है, बारह दिया है, चौदह दिया है। क्या होगा सही उत्तर, ये आपको बताना है। तो जो टोटल लकारों की संख्या होती है ये कितनी होती है? दस होती है, दस लकार होते हैं। आगे, त्रिमुनि के संकेतिक संकेतित आचार्य हैं, मतलब कि त्रिमुनि किन्हें कहा जाता है? ब्रह्मा, विष्णु, महेश को कहा जाता है, सनक, सनंदन, सनातन जी को कहा जाता है, पाणिनि, कात्यायन, पतंजलि जी को कहा जाता है, नारद, वशिष्ठ या विश्वामित्र जी को कहा जाता है। तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश जी को नहीं कहा जाता है, ये तो त्रिदेव के अंतर्गत आते हैं। तो जो सी नंबर वाला दिया हुआ है त्रिमुनि, ये होगा सही उत्तर, पाणिनि महोदय, कात्यायन जी और पतंजलि जी, तो सी रहेगा सही। आगे, वह लकार जो केवल वेद में पाया जाता है, केवल वेद में ही इसका प्रयोग होता है, वेदों में प्रयोग होता है, लोट, लिट, लेट या लुंग। तो सही क्या रहेगा? जो लेट लकार दिया है ये रहेगा सही उत्तर, लेट लकार। आगे, वेद पुरुष का मुख कहलाने वाला वेदांग है। वेद पुरुष का मुख किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। ज्योतिष को, निरुक्त को, छंद को या व्याकरण को। ज्योतिष, निरुक्त, छंद या व्याकरण। वेद पुरुष का मुख कहलाने वाला वेदांग कौन सा है ये आपको बताना है। तो वेद पुरुष का जो मुख कहलाता है मुखम व्याकरणम स्मृतम, क्या कहलाता है? वेद पुरुष का मुख जो है वो व्याकरण है, मुखम व्याकरणम स्मृतम ये।
वर्तमान काल की विवक्षा में प्रयुक्त लकार है। वर्तमान काल की विवक्षा में कौन सा लकार प्रयुक्त होता है? लुट लकार, लंग लकार, लृट लकार या लट लकार? तो वर्तमान काल की विवक्षा में जो लकार प्रयुक्त होता है ये लट लकार होता है। कहा जाता है ना वर्तमाने लट। ये आदि भाषा वैज्ञानिक के रूप में प्रख्यात वैयाकरण हैं। आदि भाषा वैज्ञानिक के रूप में प्रख्यात वैयाकरण कौन है? पाणिनि महोदय हैं, रावण हैं, पतंजलि महोदय हैं, पिंगल हैं। तो सही क्या रहेगा? जो पाणिनि महोदय हैं ये पहला वाला। आगे, परोक्ष अनद्यतन भूतकाल में आने वाला लकार है। परोक्ष अनद्यतन भूतकाल में आने वाला लकार कौन है? लिट लकार, लेट लकार, लंग लकार या लोट लकार? तो परोक्षे लिट कहा जाता है। जो परोक्ष काल में प्रयुक्त लकार होता है उसे क्या कहते हैं? लिट लकार, परोक्ष लिट। आगे, कात्यायन के अनुसार व्याकरण के प्रयोजन हैं। तो महर्षि कात्यायन जी के अनुसार व्याकरण के कितने प्रयोजन हैं? तेरह दिया है ऑप्शन में, पाँच दिया है और एक सौ अट्ठाईस दिया है, इसके अलावा उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो टोटल आपको प्रयोजन बताने हैं कि कुल प्रयोजन कितने हैं। सही क्या रहेगा? तो जो बी नंबर वाला दिया हुआ है ये ये रहेगा सही उत्तर। कितने प्रयोजन माने हैं? टोटल पांच प्रयोजन माने हैं। तो इस प्रकार से ये जो बी नंबर वाला दिया हुआ है ये सही रहेगा। और आज के इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, ये नीचे वाले प्रश्न हो चुके हैं कंप्लीट। आगे, अनद्यतन भविष्यत काल का बोधक है। अनद्यतन भविष्यत काल का बोधक क्या है? लृट लकार है, लुट लकार है, लेट लकार है या लोट लकार है? तो अनद्यतन भविष्यत काल का आपको बताना है। सही क्या रहेगा? अनद्यतन लुट होता है। तो जो बी नंबर वाला है ये रहेगा इसका सही उत्तर। आज के लिए इतने ही प्रश्न रहने देते हैं। आगे अगले वीडियो में पुनः इसी प्रकार से और ज्ञानवर्धक प्रश्नों के साथ। आप लोग यदि नए हों चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप Sanskrit की पैडागॉजी के लिए जो वीडियोस अपलोड हैं आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें, जिससे आपका अभ्यास और अच्छा हो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।